हेलो हाई रोड stock tip 1 में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Hindustan Unilever शेयर्स के बारे में। बट आप लोग को ये भी पता होना चाहिए कि आज इसकी क्वार्टर फोर की रिजल्ट आई है। तो सबसे पहले तो हम लोग क्वार्टर फोर की रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, देन हम लोग टेक्निकल एंड फंडामेंटल पैटर्न को बहुत एक अच्छे लेवल पे एनालाइज करेंगे। तो वीडियो हो सकती है थोड़ी सी लंबी, तो सबसे पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करना एंड जितना ज़्यादा हो इस वीडियो को शेयर करो अपने फ्रेंड कोलीग सबके साथ। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं डायरेक्टली Hindustan Unilever का जो मेन इंपॉर्टेंट चीज आते हुए दिखा है। ठीक, हर चीज को मैं जूम करके भी दिखाऊंगा तो आप देख सकते हैं ये Hindustan Unilever का ऑफिशियल अपडेट, ये सारी चीज यहाँ पे एक्सचेंज फाइलिंग एंड ऑल सब चीज के बारे में बताया हुआ है। तो यहाँ पे प्रॉफिट जो भी जितनी भी सारी चीज बताई हुई है। ठीक, अब आपको मैं एक चीज सबसे पहले ये सारी चीज को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को सबसे पहले बता देता हूँ। तो यहाँ पे फाइनल डिविडेंड रुपीज 24 का दिया जा रहा है, तो यहाँ पे दिया गया है 20, अ, मतलब फाइनल डिविडेंड 24 रुपीज़ का बताया जा रहा है। एंड इवन मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ यहाँ पे डिविडेंड 18 ये सब बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताई गई है। एंड यहाँ पे आपको न्यूज़ में, मतलब अगर आप Hindustan Unilever के न्यूज़ में देखोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ देखने को मिलेगी कि क्वार्टर फोर की रिजल्ट में यहाँ पे नेट प्रॉफिट में डिक्लाइन होते हुए दिखा है, ऐसा वैसा। अभी मेरे सामने ही कुछ बहुत सारी न्यूज़ आते हुए दिखी है एंड बहुत कोई पैनिक भी है क्योंकि ऑप्शंस में भी बहुत कोई ट्रेड कर रहे हैं Hindustan Unilever के। तो यहाँ पे देख सकते हैं 24 का पर डिविडेंड देखने को मिला है, यहाँ पे मतलब प्रॉफिट डाउनवर्ड 1.5% ये सब चीज़ के बारे में बात किया जा रहा है। बट अगर प्रॉफिट डाउनवर्ड होते हुए दिख रही है तो इसके पीछे रीज़न क्या है, तो ये सारी चीज़ एनालाइज करके ही हमें समझ में आएगी। तो चलिए अब पूरी दिल को थाम लीजिए और अच्छे तरीके से समझते हैं कि यहाँ पे एक्चुअली मूव क्या देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अच्छी खासी लंबी 25 पेज की यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड की गई है एंड यहाँ पे आ जाते हैं, ये आ गया क्वार्टरली रिजल्ट। तो यहाँ पे अगर हम लोग रिजल्ट सबके साइड ध्यान दें तो सबसे पहले मैं आपको जूम इन करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो भी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन सबके सबके चीज़ के साइड बात हुआ है, तो यहाँ पे सबसे पहले अपना मेन चीज़ क्या रहेगा, सेल्स का ग्रोथ किस लेवल पे होते हुए दिखा। तो यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट सब चीज़ डिफरेंट चीज़ आते हुए दिखी है। तो यहाँ पे जो रिजल्ट के अकॉर्डिंग, क्वार्टरली रिजल्ट के अकॉर्डिंग 2023 है, यहाँ पे 2024 में एक मेजर ग्रोथ देखने को मिला सेल्स के साइड। बट हाँ, मेजर ग्रोथ में इस लेवल का नहीं देखने को मिला कि एक बड़ी सी डिफरेंसेस पैदा हो। जैसे हम मैं आप लोग को यहाँ पे दिखा देना चाहूँगा कि यहाँ पे आप जब भी क्वार्टरली सेल्स के साइड देखते हो तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा मेजर डिफरेंसेस पैदा होते हुए दिखा, तो ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं बनते हुए दिखा है। यहाँ पे आ जाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो कि लास्ट टाइम से किस लेवल पे ग्रोथ बनाते हुए दिखी। बट अभी हम लोग यहाँ पे एक और चीज़ पे ध्यान दें तो अगर आप ध्यान दोगे, जस्ट वेट, यहाँ पे अगर ईयरली वाइज में कंपैरिजन करें तो ईयरली वाइज में आप देख सकते हो कि यहाँ पे ईयरली वाइज में भी कुछ उस लेवल पे ग्रोथ नहीं है। ठीक, यहाँ पे 59,400 फोर्टी थ्री का मेंटेन है, यहाँ पे sixty thousand eight hundred fifty two का मेंटेन है। एंड इवन बात करें तो यहाँ पे सेल्स, प्रोडक्ट, सर्विस ये सब चीज़ को देखने के बाद यहाँ पे टोटल इनकम जो जनरेट होते हुए दिखती है यहाँ पे 61 की लास्ट ईयर से कंपैरिजन यहाँ 62 की मेंटेन करते हुए दिखी है। तो जो एक्सपेक्टेड थी मतलब उस लेवल पे तेजी बनेगी तो ये चीज़ नहीं बनते हुए दिखी, जिसका एक नेगेटिव डाउनफॉल पूरा का पूरा चांसेस हो सकता है। तो पहला चीज़ तो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, जो लोग भी ऑप्शन में ट्रेड कर ले हो कल के दिन ओपन होएगी, ऑफकोर्स सबके नज़र में दिमाग में रहेगा कि ये चीज़ नेगेटिव आते हुए दिख रही है, तो जिसके चलते मतलब प्रॉफिट सब डिक्लाइन होते हुए दिखा दिख रहा है, तो यहाँ पे नेगेटिव फॉल होते हुए दिखेगा। बट जैसे ही ये ओपन होगी मोस्ट प्रोबेबली जैसा मैंने इसका हिस्ट्री एनालाइज किया है हमेशा क्वार्टर के बाद, तो उसके अकॉर्डिंग इसके ओपनिंग तो हो सकती है, मतलब हो सकती है सिक्सटी सेवेंटी परसेंट में चांस बोलूंगा कि वो हो सकती है पॉजिटिव में। एंड बट आप पॉजिटिव को लेके वेट मत कर लेना, एग्जिट मार लेना, ठीक, एग्जिट मार लो, बच जाओगे, बच जाओगे। यहाँ पे ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। एंड इवन अगर आप लोग उसके बाद की भी मैं ध्यान दूं, एक्सपेंसेस, टोटल एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस में कोई कमी नहीं है, 12,305 का मेंटेन है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस लेवल पे डिफरेंसेस आपके हाथ में है, सामने में है। एंड ईयरली वाइज भी आप कंपैरिजन करो तो 47,600 एंड 48,000। तो इसलिए आराम से आप समझो तो यहाँ पे अगर हम लोग को profit before the tax and all सब चीज़ के साइड ध्यान दे तो यहाँ पे देखते हैं 13,409, यहाँ पे 13,924 का ईयरली वाइज के कंपैरिजन में होते हुए दिखा है, ठीक। तो हर चीज़ टैक्सेस, एक्सपेंसेस, पीबीटी सबके साइड ध्यान दे तो सब चीज़ करने के बाद, सब चीज़ करने के बाद profit for the period all over जो हमारे पास आती है प्रॉफिट फॉर द पीरियड, तो ईयरली वाइज में बढ़ते हुए दिखी है, ठीक, बहुत छोटा अमाउंट में यहाँ पे स्लाइड बढ़ते हुए दिखा है, but profit for the period यहाँ पे ध्यान दे तो 2561 एंड यहाँ पे 2601, तो इस चीज़ को डिक्लाइन करते हुए दिखा है। देखो यहाँ पे न्यूज़ चैनल एक बहुत बड़ा गेम प्ले करती है, जहाँ पे न्यूज़ चैनल लिखती है इसकी रेवेन्यू इतनी ज़्यादा बढ़ गई, इतनी ज़्यादा बढ़ गई, यहाँ पे रेवेन्यू सब कुछ बढ़ते हुए दिखा है, सेल्स भी बढ़ते हुए दिखा, सेल्स ग्रोथ में इतना ज़्यादा है, ये सब चीज़ होते हुए, बट कहीं कहीं पे जब जिसको नेगेटिव चीज़ दिखाना रहता है ना वो लोग दिखाते हैं। ये सारे कोई बिग इन्वेस्टर सबका बहुत बड़ा गेम प्ले होता है। तो यहाँ पे आप ये सब चीज़ के चक्कर में, बस न्यूज़ के चक्कर में मत पड़ो, ये पूरी डिटेल चीज़ को आप समझो, ठीक। अब ये सारी डिटेल चीज़ को तो आप समझे ही, बट अब यहाँ पे कुछ और चीज़ के भी साइड हम लोग ध्यान दे देते हैं, ठीक। ये सारी चीज़ तो बात की बात है। यहाँ पे अगर हम लोग देखें सेगमेंट रेवेन्यू सबकी साइड बात करें तो टोटल सेगमेंट रेवेन्यू सबके साइड आप देख सकते हो कि होम केयर प्रोडक्ट चाहे जितने भी प्रोडक्ट सब है, तो ये जो रेवेन्यूज क्रिएट हो गई है, तो यहाँ पे home care product and beauty, beauty products से एक अच्छा खासा इंक्रीज होते हुए दिखा है। जहाँ पे फूड रिफ्रेशमेंट सब की बात करें, चाहे अदर इंक्लूडिंग एक्सपोर्ट, ये सब चीज़ को हटा दे, तो ये एक मेजर चीज़ है जहाँ पे होम केयर प्रोडक्ट में एक नेक्स्ट लेवल की तेजी बनते हुए दिखी है। होम केयर प्रोडक्ट से अच्छी खासी बनते हुए दिखी है and beauty and personal cares, ये दोनों एक एरिया है जहाँ पे मतलब अच्छी खासी मेजर एरिया ग्रोथ बना रही है। फूड एंड रिफ्रेशमेंट वो अपने जगह पे वो अलग मेंटेन करते हुए दिखी है। तो ये सेगमेंट एक बहुत बड़ा गेम प्ले कर रही है आप लोग के लिए। तो ये दोनों सेगमेंट पे आपको ध्यान रखना है। एंड ऐसे अगर हम लोग बात करें तो ईयरली वाइज में कंपैरिजन तो होता ही है कि कैसा रिजल्ट नॉन करंट असेट सब कैसा परफॉर्म करते हुए देखिए, करंट असेट में क्या तेजी है एंड ऑल। तो यहाँ पे बात कर लेता हूँ, सिंपल वे में आपको बता देता हूँ। तो बैलेंस शीट आपको पता है कि एसेट्स इक्वल टू लायबिलिटीज, तो यही चीज़ होते हुए दिखेगा आपको। एंड इस चीज़ से पहले सबसे पहले हम लोग ध्यान दे देते हैं तो प्रॉपर्टीज़ चाहे जितनी भी नॉन करंट असेट सबके साइड देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हो Investment सबके साइड, तो यहाँ पे कुछ उस लेवल पे बनते हुए दिखी, बट हाँ लोन आप देख सकते हैं किस लेवल पे है। एंड करंट असेट्स में भी बात करें तो करंट असेट्स भी पूरा मेंटेन करते हुए दिखी है। बट सबसे मेरे मेरे लिए सबसे मेजर इंपॉर्टेंट होती है लायबिलिटीज़। लायबिलिटीज़ एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे अगर आप फंस गए तो मतलब आपका मैनेजमेंट पूरा का पूरा इधर से उधर हो सकता है। मतलब लायबिलिटीज़ के पास इतनी पोटेंशियल रहती है। तो करंट लायबिलिटीज़ में बात करें, बोरोइंग सबके साइड ध्यान दे तो बोरोइंग्स में ग्रोथ होते हुए दिखा है, ठीक। यहाँ पे देख सकते हैं 2004 है, ये 2003 है, तो बोरोइंग्स में एक अच्छे लेवल पे ग्रोथ है, ठीक है। बट हाँ कंपनी की इस लेवल पे रिजर्व सब मेंटेन है कि मतलब इनको फ़र्क नहीं पड़ता। अगर उस लेवल पे मेंटेन भी होती है, होते हुए दिखती है तो उस लेवल पे इनको फ़र्क नहीं पड़ेगा। एंड यहाँ पे रिजर्व के साइड देखें तो रिजर्व कहाँ चला गया, रिजर्व दिख नहीं रहा है मुझे, ठीक। अगर रिजर्व दिखता है तो मैं बता देता हूँ। बट हाँ all over balance sheet side से मैं अभी तो इतना ही बताना चाहूँगा कि कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये सारी चीज़ अच्छी खासी अपने जगह पे मेंटेन करते हुए दिखी है। कैश फ्लो स्टेटमेंट सबके साइड बात करें तो आप खुद देख सकते हो कैश फ्लो स्टेटमेंट यहाँ पे माइनस फिगर में Investment एक्टिविटीज देखने को मिली है। एंड Investment एक्टिविटीज अगर माइनस फिगर में देखने को मिलती है अच्छी बात है, एंड माइनस फिगर बढ़ते हुए दिख रही है तो यहाँ पे कहीं ना कहीं हम एक चीज़ तो बोल सकते हैं क्लीन एंड क्लियर कि माइनस मतलब Investment अच्छी खासी बढ़ते हुए दिखी है। ऑपरेटिंग एक्टिविटीज जो मुझे सबसे अच्छी बात लगी, मैनेजमेंट एक बहुत अच्छा गेम प्ले कर रहा है, जिसके चलते ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में देख सकते हैं एक लंबी तेजी देखने को मिल रही है। Okay, that's the great thing guys. अभी के लिए तो इतना ही, बट अब आगे हम लोग ध्यान देते हैं चार्ट पैटर्न के साइड। यहाँ पे आ जाते हैं वन ईयर के चार्ट पैटर्न पे, देख सकते हो कि यहाँ पे शेयर अच्छी खासी डाउन आ चुकी है। अब पोटेंशियल रखती है, डाउन तो आ गई है। अब यहाँ पे रिजल्ट मतलब नेट प्रॉफिट सबको लेके बार बार ऐसा वैसा बात हो रहा है, तो यहाँ पे वो चीज़ नेगेटिव पार्ट क्रिएट कर दी है। तो आपको मैं यही चीज़ बोलूँगा, डिलीवरी बनाते जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है, डिलीवरी बनाते जाओ, मेजर गेम होते हुए दिखेगा। डिलीवरी अच्छी ऐसी भी बन रही है 61.95 की, आपको होल्ड करना है, बनाना है पैसा, एंट्री मार सकते हो, एंट्री मार सकते हो आराम से, आपको पैसा बनते हुए दिखेगा। एंड जिस दिन एक बड़ी गेम होगी फिर तो आप सोच लो कि मतलब क्या ही गजब का फ्लो रहते हुए दिख सकता है। अभी के लिए इतना ही गाइस, जल्दी जाओ चैनल को सब्सक्राइब करो, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक करो for my latest update. Thank you, have a nice day, please subscribe this channel guys, and जितना ज़्यादा हो सपोर्ट करो। Thank you.